वेल्कम टू माई चैनल आज हम दोग देखेंगे बैंक निफ्टी में इंसाइड कैंडल का कितना ज़्यादा पाइदा हुआ है वेल इंसाइड कैंडल क्या होता है मैं थोड़ा सा आपको ड्रॉ करके बताता हूं यह देखिए माल लीजे कि यह एक कैंडल है और इसके अंदर एक छोटी सी कैंडल बनी है यह रेखे ऐसा कोई कैंडल बन गया है और यह माले जी थोड़ा मेरा बन रहा है लेकिन यह जो बड़ी सी कैंडल इसको मदर कैंडल भी कहते हैं और इसको बेबी कैंडल भी कहते हैं अगर मदर कैंडल पहले बना है बेबी कैंडल बाद में बन गया है इसी को hefill inside candle कहते हैं यह inside candle हुगया है मतलग इसका जो high है और इसका जो low है और दुसरा जो candle बईना है इसका पूरी candle अन्दर में आ जानी चाहिए इसके high to low के बीच में आ जाना चाहिए इसी को हम नोगकी आपको बताता हूं जैसे देखे ये मार्केट हम लोग का ऊपर हुआ था मैं बता देता हूं यह तीन नॉर्बर यहां पर देखें यह 15-0 का यह रहा है जो यह आप देख रहे हो ना यह आपका है 15-0 का कैंडल हो गया यह देखिए और इसके ऊपर एक candle close लिया था और फिर तुरंत एक negative inside candle बन गया था आप जैसे देख रहे हो कि इस candle के अंदर यह पूरी candle आ सकते हैं तो कुछ परसन यहाँ पर भी ट्रेड ले सकते थे मालिजी यह candle जैसे close हुआ यहाँ पर वो ट्रेड ले थे और इसके हाई प काफी range तक फसर रहे गया था और उसके बाद देखे क्या हुआ बहुत बड़ा जो परसन लगाये होंगे बहुत बड़ा उनको move मिला होगा जैसा कि अभी आप देख पा रहे हों यहाँ देखिए वेट हाँ तो आप जैसे देख पा रहे हो यह देखिए और कुछ परसन देखिए और भी एक जगा inside candle आपका बना है यह इस प्लेस पर भी आप देखो गए तो एक inside candle बना हुआ है यह देखिए यह वाला प्लेस जो है एक नट यह प्लेस भी क्या है कि inside candle बना है उसके बाद देखिए यहाँ पर भी एक inside candle आपका बना है उसके बाद देखिए फ्राइज आपका नीचे चला गया है तो जिस फरसन ने inside candle पे ट्रेट लिया होगा देखो कितना बड़ा benefit उनको मिला होगा यह है inside candle का power इतना बड़ा फाइदा होता है अलाकि कभी-कभी अगर inside candle मिलता है तो एक-दो inside candle में ही बहुत बड़ा profit आपको मिल जाता है तो अपनी observation थोड़ा बढ़ा के रखिएगा कि inside candle का बहुत बड़ा benefit है उमीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा और सबको happy दिवाली कल मुरत trading होने वाला है तो इससे related में कुछ stock भी आपको बता दूँगा कौन से stock आपको purchase करके रखना चाहिए साल दो साल या पांच साल के लिए तो कल एक अच्छा दिन है और मुरत trading करने का जो time है आपका 6-15 से लेकर के 6-15 से लेकर के हो जाएगा 7-15 तक ठीक है इस वात को ध्यान दिजेगा साम का साम का ये time है 6-15 से लेकर 7-15 तक और आज किसी का जो profit profit book हुआ होगा तो आपके console laser में तो दिखाई देगा लेकिन वो reflect नहीं होगा आपके पास जो available lose margin है उसी पर आपको play करना पड़ेगा तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं कोई और topic पर आपको वीडियो चाहिए तो जरूर बताइएगा मुशी